जय माता दी दोस्तों। हेलो दोस्तों, स्वागत है सिंपल एजुकेशन चैनल में आप सभी का। दोस्तों, आज का हमारा वीडियो बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर प्रतिशत से है। दोस्तों, वैसे तो हर प्रतियोगी परीक्षा में प्रतिशत से तीन से चार नंबर के सवाल पूछ लिए जाते हैं। हाल ही में दोस्तों MPTET संविदा वर्ग तीन के एग्ज़ाम शुरू होने वाले हैं। दोस्तों, इस एग्ज़ाम में भी तीस नंबर की मैथ पूछी जाएगी। दोस्तों, आज हम प्रतिशत के कुछ सवाल जो कि एग्ज़ाम में आएँगे ही आएँगे, उनको शॉर्ट तरीके से सीखेंगे। तो वीडियो लंबा होगा, पर वीडियो आपके काम का है तो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा बिना स्किप किए। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं देर ना करते हुए। इस चैप्टर से कई टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, जिसमें से आज हम टाइप वन पास परसेंट अथवा फेल परसेंट पर आधारित प्रश्नों को हल करना सीखेंगे। ठीक है दोस्तों। दोस्तों यह चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। तो चलिए हम क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, किसी परीक्षा में 60% विद्यार्थी गणित में, 70% विद्यार्थी अंग्रेजी में और 50% विद्यार्थी दोनों विषयों में पास होते हैं। तो बताइए कुल कितने परसेंट विद्यार्थी पास होते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर दोस्तों हमें पास निकालना है कि कितने परसेंट विद्यार्थी पास हो रहे हैं। तो पास फेल पर आधारित दोस्तों सवाल है। ठीक है, तो दोस्तों हमें कुल कितने विद्यार्थी पास होते हैं वो हमें निकालना है। ठीक है दोस्तों, तो मेरा पिछला वीडियो भी प्रतिशत के कुछ क्वेश्चनों पे था, आप उसको भी जाके देख लीजिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है दोस्तों, हम मान लेते हैं सौ परसेंट विद्यार्थी परीक्षा में शामिल होते हैं। ठीक है दोस्तों, सौ परसेंट विद्यार्थी हैं जो परीक्षा में शामिल हुए। अब दोस्तों उसमें से साठ परसेंट विद्यार्थी हैं जो गणित में पास होते हैं और सत्तर परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी में पास होते हैं। तो चलिए हम इसको कैसे समझाने के लिए मैंने लाइन खींच लिया। ठीक है दोस्तों, अब साठ परसेंट बोल रहा है विद्यार्थी जो गणित में पास होते हैं। ठीक है, साठ परसेंट विद्यार्थी और सत्तर परसेंट विद्यार्थी हैं जो कि अंग्रेजी में पास होते हैं। ठीक है दोस्तों, मान मान लिए कि सौ परसेंट विद्यार्थी थे तो सत्तर परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी में पास होते हैं। अब दोस्तों जो है दोनों सब्जेक्ट मतलब दोनों विषयों में अंग्रेजी में भी और गणित में पास होते हैं तो वो कितने विद्यार्थी हैं, पचास, पचास परसेंट विद्यार्थी हैं। ठीक है दोस्तों, तो अब हमें percentage निकालना है किसका, कितने परसेंट विद्यार्थी पास हुए हैं। चलिए यहाँ तक क्लियर है दोस्तों, समझ में आया।
अगर कुछ भी नहीं समझ में आता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो पी परसेंट बराबर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर देखिए कि जो 50 परसेंट विद्यार्थी हैं वो दोनों विषयों में पास होते हैं। ठीक है दोस्तों दोस्तों इस 50 परसेंट विद्यार्थियों में कुछ गणित के होंगे, कुछ अंग्रेजी के होंगे, तो हम 60 माइनस पचास करेंगे तो प्लस पचास, ठीक है दोस्तों, पचास हो जाएगा यहाँ। अब दोस्तों प्लस सत्तर में से माइनस पचास करेंगे क्योंकि हमें अंग्रेजी का भी निकालना है। ठीक है, अब दोस्तों इनको घटा देते हैं, तो इसको घटाने पे दोस्तों दस, साठ में से पचास गया तो दस आया, पचास वैसे ही, और सत्तर में से पचास जाएगा तो बीस आएगा। अब इन सभी को दोस्तों हम जोड़ देंगे। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है दोस्तों। तो कितना हो जाएगा, अस्सी परसेंट आ जाएगा, यानी कि अस्सी परसेंट विद्यार्थी पास होते हैं और बीस परसेंट विद्यार्थी हैं जो कि फेल हो जाते हैं। तो यहाँ तक क्लियर है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। बस पास का percentage निकालना था, वह हमने निकाल लिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक परीक्षा में 35 परसेंट छात्र गणित में फेल हुए और 25 परसेंट छात्र अंग्रेजी में फेल हुए हैं। अगर 10 परसेंट छात्र दोनों में फेल हुए तो कितने परसेंट दोनों में पास हुए? दोस्तों हमें निकालना है यहाँ पर पास, कितने परसेंट पास हुए हैं, लेकिन फेल छात्रों में से निकालना है। ठीक है दोस्तों, चलिए हम निकालते हैं। तो इस वाले क्वेश्चन को भी हम पहले वाले की तरह करेंगे। ठीक है दोस्तों, इसको भी हम वैसे ही समझेंगे कि 100 परसेंट विद्यार्थी हैं। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों इसमें क्या बोल रहा है कि 35 परसेंट विद्यार्थी किसमें फेल हो रहे हैं, गणित में। ठीक है दोस्तों, 35 परसेंट विद्यार्थी गणित में, तो हम 35 लिख लेंगे। अब फेल का लिख रहे हैं तो एफ लिख दिया, एफ का मतलब फेल। और दोस्तों हम जो ऊपर एम लिख रहे हैं उसका मतलब मैथ है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर एम लिख दे रहे हैं। दोस्तों 25 परसेंट छात्र हैं जो अंग्रेजी में फेल हुए हैं। ठीक है दोस्तों, कितने, 25 परसेंट लिख देंगे, अंग्रेजी में 25 परसेंट फेल हो रहे हैं, तो ऊपर इंग्लिश में ई लिख दे रहे हैं। ठीक है दोस्तों, ये सब समझाने के लिए। ठीक है दोस्तों, अब जो 10 परसेंट छात्र हैं दोस्तों वो अंग्रेजी में भी फेल हो रहे हैं और गणित में भी फेल हो रहे हैं, तो उसको बीच में रखते हैं, पहले वाले ही की तरह है। ठीक है दोस्तों, अब निकालते हैं कितने लोग इसमें फेल हो रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो एफ परसेंट आ जाएगा। तो अब हम जो दोनों में फेल हो रहे हैं तो पैंतीस माइनस दस, दस में से निकाल लेंगे तो संख्या निकल आएगी, प्लस दस वैसे ही रहेगा। अब दोस्तों पच्चीस माइनस दस हो जाएगा पच्चीस माइनस दस हो जाएगा, क्योंकि कुछ विद्यार्थी अंग्रेजी में भी फेल हो रहे हैं। ठीक है दोस्तों, अब हो जाएगा, इसको करेंगे तो पच्चीस प्लस दस वैसे ही रहेगा और पच्चीस में से दस गया तो पंद्रह हो जाएगा। इन सभी को जोड़ देंगे तो पच्चीस दस पैंतीस और पैंतीस पंद्रह पचास हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो हमारा फैल का percentage निकल आया। तो पचास परसेंट फैल हो रहे हैं तो पचास परसेंट पास होंगे। यहाँ तक क्लियर है दोस्तों। हमें ऊपर दिया था फैल का निकालना था, फैल दिया हुआ था, हमें पास का निकाल, फैल हो रहे हैं पचास तो पास भी पचास हो रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारे पास दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, यदि किसी परीक्षा में बयालीस परसेंट विद्यार्थी हिंदी में फेल हुए, बावन परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी में फेल हुए, यदि सत्तर सॉरी सत्रह परसेंट विद्यार्थी दोनों विषयों में फेल हुए तो बताइए कि कुल कितने परसेंट विद्यार्थी फेल हुए। ठीक है दोस्तों, इसको भी हम वैसे ही करेंगे। हमें जिस दोस्तों कितने परसेंट विद्यार्थी फेल हुए यह बताना है, खुला बना लेंगे। और ऊपर भी दोस्तों देखते हैं कि फेल ही हुए से हमें निकालना है। ठीक है दोस्तों, तो बयालीस परसेंट विद्यार्थी हैं जो आ, हिंदी में फेल हो रहे हैं, तो दोस्तों हिंदी। अब दोस्तों कितना बावन परसेंट विद्यार्थी हैं जो अंग्रेजी में फेल हो रहे हैं, एक और गोला बावन परसेंट। ठीक है दोस्तों, ऊपर इंग्लिश लिख देंगे, फेल हो रहे हैं। अब दोस्तों सत्रह परसेंट विद्यार्थी हैं जो दोनों विषयों में फेल हो जा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसी सत्रह से दोस्तों हम निकालेंगे, कुछ सत्रह हिंदी में चले जाएंगे, कुछ इंग्लिश में चले जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो फेल percentage हो जाएगा बयालीस माइनस सत्रह प्लस सत्रह प्लस बावन माइनस सत्रह। ठीक है दोस्तों, यह समझा समझ में आया कैसे आया? कुछ हम जो सत्रह परसेंट में से कुछ इसमें चले जाएंगे और कुछ उसमें चले जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो बयालीस में से सत्रह जाएगा दोस्तों, पच्चीस बचेगा, प्लस पच्चीस प्लस सत्रह वैसे ही रहेगा। अब दोस्तों बावन में से माइनस सत्रह करेंगे तो कितना आएगा, पैंतीस आएगा। ठीक है दोस्तों, अब इन सभी को दोस्तों जोड़ देंगे, चलिए जोड़ दीजिए, तो कितना हो जाएगा, सतहत्तर परसेंट आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो कितने परसेंट विद्यार्थी फेल हुए, सतहत्तर परसेंट विद्यार्थी फेल हुए। यह हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया। पहले जो हमने दो सवाल किए हैं वैसे ही है। ठीक है दोस्तों, तीनों सवाल एक ही तरीके के हैं।
तो ये हमारा पहला टाइप इसमें कंप्लीट हो गया। आगे जो क्वेश्चन इसमें आएंगे वो इसी टाइप के होंगे। ठीक है दोस्तों। दोस्तों तो इससे पहले वाले वीडियो में हमने प्रतिशत निकालना सिखाया है। अगर आपसे नहीं बनता है तो आप उसको भी जाके देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे और प्लेलिस्ट से भी आप चेक कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा। इससे आने वाले वीडियो में हम टाइप टू के क्वेश्चन को हल करना सीखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। धन्यवाद।